Hello friends, welcome back MK KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण प्रश्न जो आने वाले सभी एग्जाम में आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, जैसे कि सी जी पी एस सी और सी जी व्यापम में, और क्षेत्रपाल का जो उन्नीस दिसंबर की एग्ज़ाम होने वाला है, जो क्षेत्र रक्षक का है, क्षेत्र रक्षक एग्जाम का, उसमें भी छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उन सभी को संभावित क्वेश्चन इसमें देखने को मिलेगा। और आपका जो इसमें एग्ज़ाम लिए जाने वाला है डाटा ऑपरेटर का, उसमें भी छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो उसके लिए हम टेस्ट ले आए हैं, संभावित टेस्ट है, अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को इसमें लिया गया है और करंट अफेयर्स के प्रश्न भी इसमें सम्मिलित किए गए हैं। इसके अतिरिक्त क्षेत्र के सहायक जो, जो ज्येष्ठ संपरीक्षक का और सहायक संपरीक्षक का जो एग्जाम होने वाला है, उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसको आप लोग जरूर रिवीजन करिएगा और हमारे साथ टेस्ट लगाते चलिएगा। देखते हैं कितने क्वेश्चन को आप लोग सही कर पा रहे हैं। कुछ समय आपको दिया जाएगा प्रश्नों को हल करने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस दृष्टि में पहला प्रश्न है आपके समक्ष है, छत्तीसगढ़ राज्य के किस क्षेत्र में अल्प मात्रा में विंध्यन चट्टानें पाई जाती है? कॉपी पेन लेकर आप बढ़ जाएँ और एक का ऑप्शन आप लगाएं कि छत्तीसगढ़ राज्य के किस क्षेत्र में अल्प मात्रा में विंध्यन चट्टानें पाई जाती है। मैं उसका अब आंसर बताने वाला हूं। छत्तीसगढ़ में विंध्यन चट्टानें पाई जाती हैं। हमेशा चट्टानों से क्वेश्चन जरूर देखा जाता है हर एग्जाम में, तो चट्टानों को आप पढ़ेंगे यदि आपसे नहीं बनेगा तो। और अंत में रिजल्ट भी हमें बताएंगे कि इतने क्वेश्चन में से इतने को हमने हल किया, इतने को हमने रॉन्ग किया। माइनस मार्किंग से आप बचते हुए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा रायगढ़ में। ठीक है, रायगढ़ में विंध्यन की चट्टानें जो है सबसे कम मात्रा में पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समक्ष है, किस भूभाग को इब मैन मैनी घाटी के नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन आपके समक्ष है, आपने सोच लिया होगा, दूसरा का ऑप्शन आपने लिख लिया होगा। चलिए मैं इसका राइट ऑप्शन बता रहा हूँ। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर, यानी कि नीचे घाट में जो है ये मैनी घाटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके समक्ष है, पौराणिक ग्रंथों के अनुसार हिरण्यबाहु एवं स्वर्णभुजा के नाम से संबोधित किया जाता है। चार ऑप्शन आपके समक्ष हैं, आप जरूर इसका आंसर लिख लिए होंगे। चलिए मैं इसका राइट ऑप्शन बता रहा हूँ कि पौराणिक ग्रंथों के अनुसार हिरण्यबाहु व स्वर्णभुजा के नाम से जाना जाता है। कौन सा नदी? इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, यानी कि सोन नदी को। सोन नदी को हिरण्यबाहु और स्वर्ण भुजा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलिए, आपने लिख लिया होगा। चौथा क्वेश्चन है, पेंड्रा वन बांध परियोजना राज्य के किस जिले में अवस्थित है? आपने सोच लिया और आपने लिख भी लिया, टिक लगा लिया होगा। चौथा का कौन सा ऑप्शन सही है? चौथा का ये ऑप्शन सही है, पेंड्रा वन जो है रायपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग को मिलाना है औद्योगिक क्षेत्रों से। अभी वर्तमान समय में जितने भी एग्जाम हुए हैं, जैसा कि मंडी इंस्पेक्टर और एससीएफ का एग्जाम, उसके पैटर्न को ध्यान में रख के इस प्रकार के प्रश्न आपके लिए लेकर आए हैं। तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपना नंबर भी हमें बताएंगे। तो इसमें देखिए आपका ए ऑप्शन में दिया है बेलटुकरी गरियाबंद, पवनतला कांकेर, रानी दुर्गावती औद्योगिक क्षेत्र अंजनी बिलासपुर, बरतौली रायपुर। तो इसमें से कौन सा सुमिलित नहीं है इसको बताना है, आपने लिख लिया होगा। इसका ऑप्शन बी करेक्ट है, बी करेक्ट होगा, यानी कि पवन तला जो है कांकेर में नहीं है। आप लोग कमेंट करके हमें बताइए कि पवन तला कहाँ पर स्थित है। बेल टुकरी गरियाबंद में स्थित है, रानी दुर्गावती औद्योगिक क्षेत्र अंजनी बिलासपुर में स्थित है, बरतौली रायपुर में स्थित है। राज्य के सर्वाधिक सिंचित जिले को घटते क्रम में बताइए। घटते क्रम का मतलब यह होता है कि हम बड़े से घटते की ओर चलेंगे, यानी कि घटते क्रम का मतलब यह होता है सबसे अधिक मात्रा से हम कम मात्रा की ओर चलेंगे, ठीक है, सबसे अधिकतम से कम की ओर। तो सबसे अधिकतम सिंचाई सिंचित वाला जिला है। अभी ही सिंचित वाले जिले से क्वेश्चन पूछा गया था मंडी इंस्पेक्टर और एससीएफ में इस प्रकार के जो है आर्थिक सर्वेक्षण से जरूर तीन से चार क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है। तो आर्थिक सर्वेक्षण को भी आप अच्छे से देखेंगे, इसको क्रम मिलाने के लिए इस प्रकार से दिया जाता है। इसका आपने लिख लिया होगा, मैं इसका राइट ऑप्शन बता रहा हूँ। पहले नंबर पर सबसे अधिकतम है जांजगीर चंपा, इसमें देखिए फिर आएगा रायपुर, फिर आएगा धमतरी और फिर आएगा दुर्ग। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, यानी कि फोर थ्री टू वन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, आने वाले फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में भी इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। और छत्तीसगढ़ के बहुत ही आसान क्वेश्चन रहते हैं, यदि आप थोड़ा सा भी टेस्ट सीरीज लगा लेते हैं और उसके अनुरूप पैटर्न और सिलेबस को पढ़ लेते हैं, निश्चित रूप से तीस में से लगभग पच्चीस क्वेश्चन आप बना सकते हैं, पच्चीस में से बीस क्वेश्चन बना सकते हैं। तो निश्चित रूप से काफ़ी आपका महत्वपूर्ण सेक्शन रहता है छत्तीसगढ़ का। जनगणना अवधि दो हज़ार एक दो हज़ार ग्यारह के दौरान राज्य के किन जिलों में क्रमशः सर्वाधिक और न्यूनतम औसत जनसंख्या वृद्धि दर दर्ज की गई है? तो दो हज़ार ग्यारह जनगणना से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, आपने सोच लिया होगा, इसका राइट ऑप्शन हम बता रहे हैं, इसका राइट ऑप्शन सी होगा। जनगणना अवधि दो हज़ार एक दो हज़ार ग्यारह के दौरान राज्य के किन जिलों में क्रमशः सर्वाधिक और न्यूनतम औसत जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई है? तो सर्वाधिक जो है जनसंख्या वृद्धि दर कबीरधाम में और न्यूनतम जो है औसत जनसंख्या वृद्धि दर है बीजापुर में दर्ज की गई है। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य में प्रथम श्रेणी के नगरों की संख्या बढ़कर सात से, ठीक है, संख्या सात से बढ़कर कितनी हो गई है? तो जनगणना को आपको अच्छे से देखना है, क्योंकि इसीलिए मैंने बहुत सारे क्वेश्चन को वहाँ से लिया है, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन आप नहीं बना पाते हैं और उन चीज़ों को आप छोड़ देते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नाइन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य में कार्यशील जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? चार ऑप्शन आपके समक्ष, आप टिक लगा लिए होंगे, इसका राइट ऑप्शन सी होगा, यानी कि forty seven point six nine percent. Kundru Ghag जलप्रपात किस जलाशय में स्थित है? आपने देख लिया होगा, आपने टिक लगा लिए होंगे। राइट ऑप्शन होगा कुंदरू घाघ जलप्रपात किस अभ्यारण्य में है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तमोर पिंगला। इसी प्रकार के एससीएफ में पूछा गया था कि सेंडूर जलाशय किस अभ्यारण्य में स्थित है? कौन सा अभ्यारण्य में स्थित है सेंडूर जलाशय? ठीक है, तो आपको इस प्रकार के प्रश्नों से भी आपको अवगत होना चाहिए कि किस प्रकार से क्वेश्चन चलाया जा रहा है। रानी झूला नामक पर्यटन स्थल राज्य के किस जिले में स्थित है? आपने देख लिया, सुन लिया, इसका राइट ऑप्शन होगा जसपुर जिला। जसपुर जिला में रानी झूला नाम से पर्यटन स्थल है। श्वेत गंगा पर्यटन स्थल राज्य के किस जिले में स्थित है? श्वेत गंगा पर्यटन स्थल राज्य के डी ऑप्शन यानी महासमुंद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस रानियों का प्रसिद्ध सती मंदिर बीस दुआरिया राज्य के किस स्थान में अवस्थित है? आपने इसका राइट ऑप्शन सोच लिया होगा, इसका राइट ऑप्शन डी होगा यानी कि रतनपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथल दाई मंदिर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फोर्टीन के ए नंबर यानी कि जांजगीर चांपा में, जांजगीर चांपा जिले में नाथल दाई मंदिर का प्रवेश के लिए जिला अवस्थित है। ठीक है, मैकल सुता नाम के पुकारे जाने वाली नदी का नाम बताइए। चार ऑप्शन आपके पास है, इसका राइट ऑप्शन डी होगा, मैकल सुता नर्मदा नदी को कहा जाता है। प्रदेश में कुल जल विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है? आप लोग ऑप्शन लगा लिए होंगे, इसका राइट ऑप्शन होगा सी यानी कि एक सौ अड़तीस पॉइंट सात मेगावाट। राज्य में सिगरेट उद्योग किस जिले में है? तो राज्य में सिगरेट जो उद्योग है इसका राइट ऑप्शन बी होगा, सिगरेट उद्योग महत्वपूर्ण रूप से राइट ऑप्शन इसका सी होगा यानी कि दुर्ग, दुर्ग जिले में सिगरेट है। ठीक है, डोलामाइट उत्पादन में छत्तीसगढ़ का स्थान भारत में कौन सा है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा द्वितीय स्थान है। ठीक है, नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के किन जिलों को स्पर्श नहीं करता? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा बिलासपुर जिला। अब जो है बिलासपुर जिला जो है किसे स्पर्श नहीं करता? तो मध्य प्रदेश को स्पर्श नहीं करता। महानदी बेसिन के अंतर्गत कितने जिले शामिल हैं? तो बीस का करेक्ट ऑप्शन सी होगा, पंद्रह जिले शामिल हैं। चंवर ढाल क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए नंबर यानी कि पर्वतों की श्रृंखला को चंवर ढाल के नाम से हम जानते हैं। उत्तर से दक्षिण क्रम में जमाएं, इस प्रकार से आपको पठार या खदानें कुछ भी चीज़ें आपको दे दी जाएगी और आपको उसको क्रम में लगाना है। बाईस का इसका करेक्ट ऑप्शन ए होगा। उत्तर में, सबसे उत्तर में लोरमी है, उसके बाद पंडरिया है, उसके बाद कवर्धा है, उसके बाद छुई खदान आता है। ठीक है, पलमा चोटी कहाँ पर स्थित है? तो पेंड्रा में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न पर्वतों को इसमें मिलान करना है। तो चौबीस का करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा। बदरगढ़ सात सौ पचास, अबुझमाड़ अबुझमाड़ दस सौ छिहत्तर, धारी डोंगर आठ सौ निन्यानवे, दलहा पहाड़ ठीक है सात सौ पचास। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको सुमिलित करना है।
कई बार एग्जाम में पूछा गया है ऐसा प्रश्न। नेक्स्ट है, सकल नारायण गुफा कहाँ पर स्थित है? कई बार एग्जाम में आया हुआ है। राइट ऑप्शन होगा बीजापुर जिले में। आप लोग हमारे साथ टेस्ट को देते चलिए और अंत में हमें बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे तेलिन घाटी किन दो प्रणालियों के मध्य स्थित है। 26 का करेक्ट ऑप्शन बी होगा, यानी कि महानदी और गोदावरी के मध्य जो विभाजन का कार्य करता है वह तेलिन घाटी है। मस्का और पिपरिया किसकी सहायक नदी है? इसका राइट ऑप्शन आमनेर नदी होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, इंद्रावती की कुल लंबाई कितनी है? सभी लोग जानेंगे, इसका राइट ऑप्शन होगा बी ऑप्शन 308। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमनाथ नामक स्थान पर किन दो नदियों का संगम है? सोमनाथ स्थान पर सभी लोग जानते होंगे, चार ऑप्शन आपके पास है, सोच लिए होंगे। इसका राइट ऑप्शन होगा शिवनाथ और खारून नदी। नेक्स्ट है, सिंचाई स्रोत के तालाबों सॉरी साधनों के घटते क्रम को बताइए। तो छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक सिंचाई किससे होता है? नहरों से होता है, नलकूपों से होता है, तालाबों से होता है, कुओं से होता है। इस प्रकार से ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इस प्रकार से बांध को मिलाने का प्रश्न भी मंडी इंस्पेक्टर और एस एफ एम में आया हुआ था, तो आपको इसको भी देखते चलना है। इकतीस का करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि रुद्री उन्नीस सौ बारह और मडुमसिली, ठीक है, मरुमसिली उन्नीस सौ तेईस, दुधावा उन्नीस सौ बासठ, रविशंकर है अठहत्तर और किंकारी है बयासी। तो इस प्रकार से आपको मिलान करना है। राजीव गांधी परियोजना संबंधित है तो मनियारी नदी से संबंधित है। बत्तीस का करेक्ट ऑप्शन बी होगा। थर्टी थ्री का राइट ऑप्शन होगा, किस नदी को प्राचीन में हम पलासनी के नाम से हम जानते हैं? पलासनी नदी कहा जाता है। तैंतीस का करेक्ट ऑप्शन होगा सी, यानी कि पैरी नदी को पलासनी नदी के नाम से भी प्राचीन में जाना जाता था। निम्न में से कौन सा क्रम गलत है? इसमें नदियों का क्रम दिया गया है, आपको मिलान करना है, गलत क्रम इसमें बताना है आपको। चौंतीस का डी ऑप्शन गलत होगा, यानी एक क्रम क्या है, गलत है। तो इस प्रकार से महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज हम लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हुए हैं। इसी प्रकार के महत्वपूर्ण न्यू वीडियो के लिए चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप MK KNOWLEDGE पर भी आप ज्वाइनिंग करें। जय हिंद।